अभी हमारी सरकार के थर्ड तम के करीब 125 डेज पूरे हुए हैं। मैं आपके साथ 125 डेज का अनुभव शेयर करूँगा। 125 डेज में गरीबों के लिए 3 करोर नए पक्के घरों को मंजुरी मिली है। 125 डेज में हमने 9 लाग करोट डुपे के इंफ्रासेक्टर प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया है। 125 डेज में हमने 15 नई बंदे भारत ट्रेने चलाई हैं। आठ नए एड़्पोर्ट के काम शुबारम हुए हैं। इनी 125 डेज में हमने युवाओं के लिए 2 लाग करोट डुपे का पकेट दिया है। हमने किसानों के बैंक खातों में 21 थाउजन करोड रुपे सीधे ट्रांसपर किये हैं। हमने 70 साल से अधिक के बुजुरुगों के लिए 5 लाग रुपे तक के मुपतिलाज की ववस्ता की है। आप भारत में हो रहे काम का दायरा देखिये। 125 डेज में 5 लाख घरों में रुपटॉप सोलर प्लांट लगाए गए हैं। एक पैड मा के नाम अभ्यान के तहत 90 करोड से अधिक पैड लगाए गए हैं। इतना ही नहीं है। 125 डेज में हमने 12 नए इंडस्टियल डॉट्स को मंजूरी दी है। 125 डेज में हमारे सेंसेक्स और निप्टी में 6-7 परसंड की ग्रोथ हुई है। हमारा फॉरेक्स 650 बिलियन डॉलर से बढ़कर 700 बिलियन डॉलर के पार कर चुका है। भारत की उपलब्दियों के लिस्ट बहुत लंबी है। और मैं सिर्फ 125 डेज की ही बात कर रहा हूं। और मैं समयों का बात कर रहा हूं। और मैं सिर्फ़त निप । झाल झाल